तो आज हम आपको इनोवेटर्स फैकेट सिस्टम के बारे में शेर एनालिसेज बताने वाले हैं साथ ही में आपको ये भी बताएंगी कि आपको इस शेर में कैसे निवेश करना चाहिए आगे बनी से पहले अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजीगा तो इस कंपनी के बारे में हम आपको ये कंपनी क्या काम करती है इसके competitors कौन-कौन है शेर प्राइस चार्ट बताएंगे, शेर होल्डिंग पैटर्न बताएंगे, so let's begin इनोवेटर्स फैकेट सिस्टम, यह मेंली एक ऐसे बिजनस में इंगेजड है जहाँ पर यह डिजाइन, इंजीनियरिंग, उसका फैबरिकेशन, उसका सप्लाइ, उसका इंस्टॉलेशन और फैकेट सिस्टम अब जैसे कि अगर आप बड़ी-बड़ी कंपनी देखते हो, तो उसका जो आउटर एरिया होता है, जो पूरा विंडो से, जो मिरर काच से बना हुआ होता है, वो चीज यह कंपनी बनाती है और इंसाइडर जैसे कि कर्टेन वॉल सीलिंग हो गई है, मलब वो सिस्टम हो गया है, उसके बाद इनके डिफरेंट डिफरेंट उसी में ही अलग-अलग चीजे है, अलग-अलग पैटरंज है और सिफ आउटर पार्ट नहीं, इंटीर पार्ट में भी जो अलग डिजाइन्स होती है, जो काच की बनी वी होती है, जो दो पार्ट को डिवाइड करती है, वो टाइप की चीजे भी यह कंपनी बनाती है और में इनका यही काम है, मार्किट कैप इसका 103 करोड का, तो यह एक स्मॉल कैप कंपनी है, बट करंटली इसका जो स्टॉक प्राइस टो आने के हो 63.4 पे है और इंडस्ट्री का 37.3, तो इंडस्ट्री के कंपारिजन में तो अभी यह काफी महंगे प्राइस पे यह शेर मि है, मलब हाला कि पहले कंपनी का रेविन्यू भी हर साल बढ़ रहा था और प्रॉफिट भी धीरे धीरे कंपनी अच्छा कर रही थी, बट अभी 2-3 साल से कंपनी का रेविन्यू भी थोड़ा उपर नीचे हो गया है, साथ ही में प्रॉफिटेबलीटी भी कंपनी की गिर च नहीं मिला है एक्वीटी पर अच्छा रिटर्न नहीं मिला है डेट कंपनी के पास ज्यादा नहीं है 24.6 करोड का ही डेट है तो यह था 258 करोड का और इसके पास तीर्स में अगर आप देखोगे तो हर साल दीरे-दीरे मलब ऐसा नहीं कि बहुत अच्छी तरीके से इंक्रीज हो लेकिन कंस्टेंट वे में धीरे-धीरे कंपनी का रेविन्यू इंक्रीज हो रहा था और उस ताम कंपनी का प्रॉफिट 4 करोड 66 लेक का था बट इन 2020 में कंपनी का जो रेविन्यू है वो यहाँ पर 142 करोड इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं आया थोड़ा सा गिरा था बट कंपन के रेविन्यू इस ताम कंप हुए और काफी ज्यादा कंप हुए है डैरेक्ट आधे से भी अलब और भी कंप हुए 66 करोड का यहाँ पर कंपनी का रेविन्यू है जिसमें प्रॉफिट से 93 लेक का था और 2022 में फिरसे थोड़ा सा रेविन्यू बढ़ा है 90 करोड के आस पास आया है और उस टाम कंपनी को डेढ लाग से I mean डेढ करोड से उपपर का प्रोफिट था 1 करोड 59 लैक का तो यहाँ पर अब फिर से कंपनी का रेविन्यू बढ़ता हुआ नजर आ रहा है फिर से कंपनी की वही प्रोफिटेबलिटी भी आ रही है तो मलब तेरे कंपनी यहाँ पर 120 करोड इतना तो आई सकती है यह साल अगर आती है तो यह काफी एक अच्छी बात रहेगी इस कंपनी के यह पॉजिटिव वे में दिखेगा कि जो कंपनी की जो रेविन्यू गिरी थी वह फिर से बढ़ने लग गई है और यह एक छोटी कंपनी है तो यहाँ पर प्रॉपर डीटेल्स हमें नहीं मिलती है यहाँ पर सिफ मार्च 2018 का डेटा दिया हुआ है जो अभी वो इतना वर्टफुल नहीं है बट स्टिल हम 2018 में जो अपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था वो 16.97% का था तो उस टाइम कंपनी का ओपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी काफी बढ़या था 2018 में शेर होल्डिंग पैटर्न के अगर हम बात करें तो प्रमोटर्स के पास 61.88% है और उसके बाद प्रमोटर्स अपना स्टेक बढ़ा रहे है मार्च में 62.20, 62.41 तो यहां पर दीरे दीरे प्रमोटर्स अपना स्टेक बढ़ा रहे है और अभी अट लास्ट उनके पास है 63.71% का तो यह काफी पॉजिटिव चीज है कि प्रमोटर्स एक छोटी सी कंपनी है जहां पर मालब प्रमोटर्स को अपनी कंपनी पर ट्रस्ट है और वो अपना स्टेक उस कंपनी में बढ़ा रहे है फॉरें इंवेस्टर्स अगर हम देखेंगे तो 0.33 से 0.20 तो यहां पर फॉरें इंवेस्टर्स एक्जिट कर रहे है धीरे धीरे तो ये फिर से एक negative चीज आ गई है company के लिए domestic investors तो यहाँ पर अभी है ही नहीं हाल फिला और public retailers के पास है 36.09% का तो यहाँ पर दोनों चीज़े कि promoters अपना stake बढ़ा रहे है लेकिन फिर से यही है कि foreign investors यहाँ पर अपना stake गटा रहे है तो यहाँ पर वैसा कोई इतनी बड़ी बात नहीं है कि foreign investors इस company से क्योंकि आभी बहुत time से या बहुत week से अगर आप ले ले तो foreign investors अपना stake निकाले जा रहे हैं तो है कि मलब जो company अप उन्हें अच्छी नहीं लग रही होगी तो यहाँ पर macro tech developer है, national standard, then knr construction, mahindra life, rail vikas, pnc infratech, ncc and innovators तो यहाँ पर अगर आप मलब चाहे तो आप compare कर सकते हैं यहाँ पर market cap के हिसाब से company को यहाँ पर like 1 to 10 order दिया हुआ है macro tech developers का अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर company का जो market cap है वो 51,000 करोड के अबाव है और यहाँ पर innovators का market cap है सिफ 103 करोड का यह company dividend नहीं देती है net profit अगर आप देखेंगे quarterly wise तो 2.17 करोड का हुआ है और profit wise, I mean quarterly wise profit variance यहाँ पर नहीं दिया हुआ है क्योंकि यहाँ पर इन companies में proper details नहीं होती है और quarterly wise अगर वो हर time profit अपना नहीं बता पाते है तो यह जो चीज़े है वो data हम नहीं find out कर सकते है sales अगर हम देखेंगे तो इस बार उन्होंने 28 करोड 29 लेक का इतना sales किया है तो hope मुलब अच्छा खासा sales company अप फिर से करने लग गई है और अगर हम estimate भी माने कि हर quarter में company 30 करोड जित्ता भी revenue करती तो 120 करोड का revenue तो company अपने आप पार कर रही है ROC यहाँ पर अभी अच्छा नहीं है क्योंकि आपको पता ही है कि revenue मुलब पहले के मुकाबले गिरा है और profitability भी company की मलब revenue का यहाँ पर इतना कुछ नहीं है बट profitability company की गिरी है तो यहाँ पर competitors है इस company के जहाँ पर आप comparison कर सकते हो At last हम share price की बात करें तो 5 यह high 87.90 और currently 54.80 पर है तो जैसे के अगर हम देखे तो एक महिने के अंदर यह 14% गिर चुका है और अभी यह अपने जो 1 week का low है जो 52 का था तो वो उसी के आसपास है अभी और अभी भी अगर हम चार्ट देखे तो यह share जो है वो थोड़ा गिरता हुआ ही नजर आ रहा है लेकिन long term perspective से अगर हम देखे तो यह share अच्छा लग रहा है मतलब long term के हिसाब से अगर आपको लेना है तो आप इसमें निवेश कर सकते हो और अगर trading perspective से भी अगर आपको लेना है तो इस totally upon you आप उस way में भी आप इस share को ले सकते हो आपको innovators packet system के बारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक और शेयर और सब्सक्राब आप चैनल थैंक यू